Hello everyone, welcome to our channel Achievers Educorner. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि bihar mein siksha ka vikash कैसे हुआ बट इन British पीरियड, ठीक है। तो British पीरियड की अगर बात की जाए तो सबसे पहले हम लोग ये देख लें कि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में उस टाइम क्या कुछ सीन चल रहा था, ठीक है। तो इंडिया की अगर, अच्छा आप एक बात ये सोचो कि ब्रिटिशर्स एजुकेशन को लेके कोई भी पॉलिसी क्यों बना रहे थे, what was the reason behind that. तो, अ, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ऐसा है कि व्हाइट बर्डन थ्योरी मैंने आप लोगों को फर्स्ट वीडियो में बताया था। तो व्हाइट बर्डन थ्योरी था क्या कि उसके, अ, अनुसार ब्रिटिशर्स ऐसा सोचते थे कि इंडिया को सभ्य करना, कल्चर्ड करना, एजुकेटेड करना, दैट वाज देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। और इसके, इसको शो करने के लिए, इसको सही बताने के लिए, इसको प्रूव करने के लिए वो कई सारे ऐसे पॉलिसीज लाते थे ताकि वो चीज प्रूव हो सके। दूसरी बात कि European officers, maximum number of officers were European, ठीक है। लेकिन अदर जो एम्प्लॉयज होंगे, स्टाफ्स होंगे या फिर ऐसे लोग जिनकी जरूरत अंग्रेजों को थी, तो इन सारे लोगों को यूरोप से यहाँ बुलाना that was too tough task, actually that was not possible. तो इसके लिए ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि यहाँ पे एक ऐसे, अ, क्लास को, एक ऐसे वर्ग को, अ, डेवलप करना शुरू किया जो अंग्रेजी भाषा जानते हों, थोड़े बहुत एजुकेटेड हों और अंग्रेजों के काम को सही ढंग से वो कर सकते हों, ठीक है। तो इसके लिए एजुकेशन की जरूरत थी because, uh, English was very new thing for Indians और इंडियंस के लैंग्वेज को अंग्रेजों के थ्रू समझना दैट वाज टफ टास्क। तो जब तक लैंग्वेज समझेंगे नहीं तब तक काम हो नहीं सकता था। मीन्स यहाँ पे लैंग्वेज सबसे बड़ा बैरियर था, ठीक है। इस चीज को देखते हुए 1835 में मैकाले का घोषणा पत्र जारी किया जाता है। यहाँ पे सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि मैंने कुछ पॉइंट्स को नोट डाउन किया है, ठीक है, बिकॉज ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें फैक्ट्स बहुत ज्यादा हैं और इन फैक्ट्स में मैं नहीं चाहती हूँ कि कुछ भी मिसमाइंड हो या फिर कुछ भी मैं ऐसा चीज हो जो कि मैं, आ, नहीं बता पाऊं आपको, क्योंकि फैक्ट्स में, आ, एरर्स होने की संभावनाएं ज्यादा होती है। So that I have written all the points. आप चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो बिकॉज यही वो टॉपिक्स हैं जिसको आप अपने आंसर राइटिंग के दौरान आंसर में ऐड करोगे, ठीक है। तो अगर हम लोग, अ, बात करें bihar mein siksha ka vikash को लेके, तो 1912 तक बिहार जो था that was the part of Bengal और एडमिनिस्ट्रेशन का जो सेंटर था दैट वाज इन बंगाल। तो जो भी डेवलपमेंट्स होते थे, चाहे वो यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय की स्थापना हो या फिर कॉलेजेस की बात की जाए या एजुकेशन को लेके जो भी पॉलिसीज आते थे वो मतलब कोलकाता ओरिएंटेड होता था। मीन्स कोलकाता और वेस्ट बंगाल में ही वो सेंटर्ड होता था, सारा कुछ, सारे डेवलपमेंट्स वहीं देखे जा सकते थे। बिहार को बहुत ही उपेक्षित किया जाता था, ठीक है। उपेक्षित मीन टू से कि इसको उस तरीके से डेवलपमेंट यहाँ हो, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस खोले जाए, ऐसा अंग्रेज नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग आगे देखेंगे कि किस तरीके से डेवलपमेंट्स होते हैं। तो 1835 में जो मैकाले का घोषणा पत्र आता है उसमें एजुकेशन को लेके, स्पेशली western education को लेके कुछ बातें कही जाती है। इसमें जो मेन है वो ये है कि इसमें बताया जाता है कि western education को लेके किस तरीके से खर्च किए जाएंगे, पैसे किस तरीके से खर्च किए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत, what was अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत? तो ये वो सिद्धांत था, वो थ्योरी था जिसके बेसिस पे ऐसा माना जाता था कि अगर हम सोसाइटी के एक क्लास को, एक वर्ग को अगर शिक्षित कर देते हैं, एजुकेटेड कर देते हैं, तो शिक्षा का जो प्रसार है वो छन छन कर नीचे तक, रूट तक आ जाएगा, यानी कि रूट में जो लोग बैठे हुए हैं वहां तक आ जाएगा। Means if you want to educate society you don't have to think about the whole society. उसके कुछ खास लोगों को आप एजुकेटेड कर दो, वहां से शिक्षा का प्रसार सारे वर्गों में हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत। इसके अलावा क्योंकि 1835 में मैकाले ने बोला था कि western education के डेवलपमेंट के लिए काम किया जाना चाहिए, तो यहाँ पे कई सारे डिस्ट्रिक्ट स्कूल्स, जिला स्कूलों की स्थापना की जाती है, जिसमें इनिशियल स्टेज पे सबसे स्टार्टिंग में पूर्णिया और पटना में जिला स्कूलों की स्थापना की जाती है। आफ्टर that बहुत सारे प्लेसेस लाइक मोतिहारी, चाईबासा, औरंगाबाद, आरा, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, इन क्षेत्रों में, इन एरियाज में भी जिला स्कूलों की स्थापना की जाती है। जिला स्कूलों की स्थापना में अगर नाम आपको डालना हो, नेम डालना हो आंसर में, तो आरा, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, इसके अलावा मोतिहारी, चाईबासा, then Hazaribagh, ठीक है। और सबसे पहले स्टार्टिंग में पटना एंड पूर्णिया, ठीक है। यहाँ पे एक चीज 1847 में गर्ल्स एजुकेशन को लेके भी एक बहुत बड़ा स्टेप लिया जाता है, या फिर इंग्लिश एजुकेशन की ही बात करें तो एक स्टेप है, that is Sant Joseph school की स्थापना, that was in 1847, ठीक है। अब हम लोग देखें कि 1854 में एक सर्वे हुआ था एजुकेशन को लेके, not education, literacy को लेके, साक्षरता सर्वेक्षण था वो। इसमें, इसमें इसका जो रिजल्ट था उसमें ऐसा बताया गया था कि बिहार का जो लिटरेसी रेट है, साक्षरता दर है, that is only 7.5%। That was really, मतलब उसके बारे में सोचा नहीं जा सकता था कि क्या कंडीशन था उस टाइम का। आप खुद सोचो कि 7.5% लिटरेसी रेट था उस समय। तो इस चीज को देखते हुए यहाँ पे कुछ एजुकेशन के क्षेत्र में प्रयास किए गए, ठीक है।
अब क्या होता है, ये तो बेसिक एजुकेशन की बात हो गई। अब हायर एजुकेशन की बात की जाए तो आप देखो बिहार का एक एजुकेशन के क्षेत्र में एक बहुत अच्छा history रहा है, इतिहास रहा है। जैसे आप तक्षशिला यूनिवर्सिटी को देख लो, नालंदा यूनिवर्सिटी को देख लो, आप सोम पुरी महाविहार को देख लो, आप विक्रमशिला महाविहार को देख लो, मींस एजुकेशनल हब रहा है ये। बट मेडिवल तक पीरियड तक आते आते इसका जो एजुकेशन का लेवल जो है उसका डाउनफॉल स्टार्ट होता है। And this is the situation in modern era, 7.5% literacy rate, ठीक है। तो अब यहाँ पे हायर एजुकेशन को लेके कुछ स्टेप्स लिए जाते हैं, कुछ इंस्टीट्यूशंस कॉलेजेस स्टैबल किए जाते हैं। इसमें अगर हम लोग सबसे पहले देखें तो 1863 में पटना कॉलेज की स्थापना की जाती है और इस समय ये बिहार का इकलौता ऐसा कॉलेज है जो कि डिग्री प्रोवाइड करता है, डिग्री प्रदान करता है, ठीक है। पटना कॉलेज की स्थापना के बाद 1887 में टीएनबी कॉलेज भागलपुर की स्थापना की जाती है। आफ्टर that उसके दो साल बाद 1887 TNB college Bhagalpur, after that 1889 BN college Patna, 1897 DJ college Munger and after that 1899 LS college Muzaffarpur. ये सारे कॉलेजेस स्टैबल किए जाते हैं इस पीरियड में, ठीक है। इसके अलावा हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की अगर बात की जाए तो और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस स्टैबल किए जाते हैं इस पीरियड में। जैसे 1909 में first law college of Bihar establish किया जाता है and that is Patna law college, ठीक है। इसके बाद 1917 में पटना विश्वविद्यालय की स्थापना की जाती है। यहाँ पे आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होना कि एटीन, अ, 1863 में पटना कॉलेज की स्थापना की गई थी एंड आफ्टर that, अ, 1917 में पटना यूनिवर्सिटी। तो यस दिस इज ट्रू, क्योंकि इस समय ये जो कॉलेज पटना कॉलेज था ये डिग्री प्रोवाइडर था और ये, अ, किसी यूनिवर्सिटी से संबद्ध नहीं था, मीन्स ये किसी यूनिवर्सिटी के अंडर में उस टाइम काम नहीं करा था, that was a independent college, ठीक है। अब हम लोग बात करें 1928 की, तो इस समय साइंस कॉलेज की स्थापना की जाती है, ठीक है। तो ये कुछ कॉलेजेस थे या फिर हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूट्स थे जहां पे हायर एजुकेशन को लेके शिक्षा की व्यवस्था की गई थी, ठीक है। अब हम लोग तकनीकी या व्यावसायिक शिक्षा की बात करते हैं। तो अभी जो मैंने आप लोगों को बताया है अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत के बारे में, तो वुड्स डिस्पैच के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। 1854 में वुड्स डिस्पैच आता है जिसमें व्यावसायिक और takniki siksha पे जोर दिया जाता है। ऐसा बोला जाता है कि अगर एजुकेशन के फील्ड में डेवलपमेंट, अ, चाहिए या फिर काम करना है तो व्यावसायिक शिक्षा जो है और टेक्निकल एजुकेशन जो है उसके लिए हम लोगों को काम करना होगा, ठीक है। तो इस समय तक तो अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत का, अ, को फॉलो किया जा रहा था, उसी के बेसिस पे एजुकेशन प्रोवाइड किया जा रहा था। लेकिन यहाँ पे वुड्स डिस्पैच के बाद उस सिद्धांत का त्याग कर दिया जाता है। और यहाँ पे मींस एजुकेशन फॉर ऑल, जो चाहते हैं एजुकेशन गेन करना उनके लिए एजुकेशन का जो द्वार है वो खोल दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे 1902 में अगर हम लोग व्यावसायिक शिक्षा या takniki siksha के क्षेत्र में इंस्टीट्यूशन के एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो सबसे पहले 1902 में हेनरी फिलिप, ठीक है, हेनरी फिलिप ने एग्रीकल्चर रिसर्च फर्म पूसा की स्थापना करते हैं। पूसा में एक एग्रीकल्चर रिसर्च फर्म की स्थापना करते हैं, एग्रीकल्चर रिसर्च फर्म की स्थापना करते हैं हेनरी फिलिप, ठीक है। टू इयर्स लेटर, दो साल के बाद उसी फर्म को रिसर्च सेंटर के रूप में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। अब हम लोग अगर आगे देखें तो 1917 में सैडलर कमीशन आता है, इसके बारे में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा। इस कमीशन की जो सिफारिशें थी उसमें एक था डिप्लोमा जैसे कोर्सेज को बढ़ावा देना, तो इस चीज को देखते हुए इस समय डिप्लोमा कॉलेजेस को स्टैबल किया गया, ठीक है। आफ्टर that medical के फील्ड में दो जो इंस्टीट्यूशंस थे, इन विच फर्स्ट वाज 1925 पीएमसीएच की स्थापना एंड 1947 डीएमसीएच दरभंगा मेडिकल कॉलेज की स्थापना, ठीक है। आफ्टर that 1926 में अनुसंधान के क्षेत्र में हम लोग बोले या माइनिंग के क्षेत्र में हम लोग बोले, जो खाद्यान्न से you know mining करके खुदाई करके निकालना है उसके बारे में, मेटल्स के बारे में या फिर जो भी है ओर्स के बारे में, तो उसको लेके धनबाद में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस की स्थापना की गई। कब की गई? 1926 में, ठीक है। आफ्टर that 1932 में पटना इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की गई, which is now today known as National Institute of Technology Patna, ठीक है। तो ये कुछ था विच वाज रिलेटेड टू कि how education spread in Bihar during British period, ठीक है। तो ये सारा फैक्ट है। दिस क्वेश्चन या this topic is totally based on fact. आपको ये सारे फैक्ट्स जो अभी मैंने डिस्कस किया है, ये सारे फैक्ट्स आपको याद करना है, then only you will able to answer this question. अगर आप ये फैक्ट्स नहीं डालते हो, ये ईयर्स कॉलेजेस नेम नहीं डालते हो, तो आपका आंसर इनकम्प्लीट होगा, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका आंसर एक अच्छा, एक क्वालिटी, क्वालिटी वाला आंसर हो, तो ये सारे पॉइंट्स आप अपने आंसर में जरूर ऐड करना, ठीक है। और एक और चीज, यहाँ पे एजुकेशन का डेवलपमेंट इस तरीके से तो हुआ, आंसर जो अभी आप लिखोगे, जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप इसको करंट से कोरिलेट करके जरूर लिखोगे। लाइक इस तरीके से आप लिख सकते हो कि Whatever you have to describe first you describe that and after that you will add कि इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि प्राचीन काल में भी बिहार का एक समृद्ध शिक्षा के क्षेत्र में एक समृद्ध इतिहास रहा है, जो कि मध्यकाल तक आते आते पतन की ओर अग्रसर हुई और फिर आफ्टर that British तो you have added only already. तो उसके बाद आप डालोगे कि अब अगर हम लोग प्रेजेंट डे की बात करें, वर्तमान की बात करें, तो अभी भी आप देख सकते हो कि कई सारे अच्छे अच्छे कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट्स सेटअप किए गए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो उन सारे के बारे में आप डिटेल से बताओगे, like Chanakya National Law University, then other universities are there, Aryabhatta National sorry Aryabhatta Knowledge University, means बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, एजुकेशनल हब हैं जिसके बारे में आप डाल सकते हो। इसके अलावा नालंदा जो महाविहार था, तो नालंदा यूनिवर्सिटी को फिर से नवनिर्मित किया गया है, तो वहाँ पे रिसर्च वगैरह को लेके पढ़ाई करवाई जाती है। तो ये सारी चीज़ों को आप कंक्लूजन में कुछ चीज़ों को, you don't have to make your conclusion so big, तो कुछ चीज़ों को आप ऐड कर सकते हो, तो ठीक है। uh, तो I think I have covered all the topics, sorry all the points, and now next topic जो हमारा होगा that will be I think on Gandhi. Gandhi के की जो विचारधारा विचारधारा है उसके बारे में हम लोग उसमें बात करेंगे, ठीक है। Till that please keep watching and do subscribe my channel. Thank you.